हेलो गाइस, आज मैं आपके सामने रिवील करने वाला हूँ वो सारा सीक्रेट सॉस जिसकी वजह से फ्रेश actor को casting agency, audition house, casting director अपने पास audition के लिए बुलाता है और लुक टेस्ट लेता है। तो सारा सीक्रेट सॉस असल में है क्या जिसकी वजह से फ्रेश actor को audition के लिए बुलाया जाता है, casting agency उसको पहला प्रेफरेंस देता है, उसके बारे में आज रिवील करूंगा। और वीडियो के लास्ट तक आपको बहुत सारा कुछ आइडिया मिल जाएगा और मुझे 95% उम्मीद है कि आपको भी audition के लिए बुलाया जाएगा अगर आप ये सारा सीक्रेट सॉस अपने अंदर लाते हैं तो। तो चलिए वो सारा सीक्रेट सॉस को एक एक करके रिवील करते हैं और आपको बताते हैं कि वो सीक्रेट सॉस असल में है क्या और आपको सीक्रेट सॉस के बारे में क्यों जानकारी चाहिए ताकि आपको audition के लिए आपको casting agency सबसे पहले बुलाए। तो पहला फार्मूला है सीक्रेट सॉस का, वो है आपका बॉडी। बॉडी आपका बिल्कुल ग्रूम होना चाहिए, बॉडी आपका बिल्कुल सिक्स पैक ऐब वाला होना चाहिए अगर आप मेल actor हैं तो। अगर आप फीमेल भी actor हैं तभी भी आप बिल्कुल मतलब हॉट एंड सेक्सी होने चाहिए, आपका बॉडी बिल्कुल स्लिक होना चाहिए, दुबली पतले जीरो फिगर वाले आप होना चाहिए, ऐसा कहा जाता है और ये सही भी है। बहुत सारे ऐसे फेमस actor, बहुत सारे ऐसे casting agency से मेरा बात हुआ है और उनका यही कहना है कि actor को दिखने में अच्छे होना चाहिए। आप कितने अच्छे डायलॉग डिलीवरी करते हैं, आप कितने अच्छे एक्टिंग करते हैं, ये तो बात का बात है, लेकिन पहला जो अपीयरेंस होता है ना, पहला जो लुक होता है ना, वो होता है आपका बॉडी। आपका बॉडी बिल्कुल मतलब हॉट एंड सेक्सी होना चाहिए, बिल्कुल मतलब सिक्स पैक ऐब वाला होना चाहिए यार, आपका मर्द वाला शरीर होना चाहिए। अगर आप लड़की हैं तो बिल्कुल हॉट होनी चाहिए। ये बहुत जरूरी है आपका शरीर। आपका शरीर ही सबसे बड़ा पूंजी होता है actor के लिए। तो बॉडी पे आपको काम करना होगा। अगर आपका बॉडी बिल्कुल मतलब पेट फूला हुआ है या फिर बेसाइज का है तो आपको उसको साइज में लाना होगा, आपको जिम ज्वाइन करना होगा, आपको अपने शरीर के ऊपर काम करना होगा और बिल्कुल सुडौल शरीर बनाना होगा। ये पहला फार्मूला है। दूसरा है आपका हेयर। आपका बाल आपके लुक को इन्हेंस करे, इस तरह का आपका बाल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी भी स्टाइल में आप कंघी कर ले, किसी भी स्टाइल में आप बाल मतलब बढ़ा लें, ये नहीं। ऐसा स्टाइल का आपको बाल रखना होगा जो आपके लुक को और ज्यादा निखार कर सामने लाए। बाल छोटा हो, बड़ा हो, मीडियम साइज का हो, ये मैटर नहीं करता है। मैटर करता है कि आपका बाल आपके लुक को और ज्यादा इन्हेंस करे, चाहे वो किसी भी कलर का बाल हो, ब्लैक हो, व्हाइट हो, ब्राउन हो, वो आपके लुक को और ज्यादा अच्छा दिखाए। मेल हो या फीमेल हो actor, दोनों के केस में आपका बाल आपके लुक को और ज्यादा इन्हेंस करना चाहिए। ये कैसे पता चलेगा? तो आपको अलग अलग स्टाइल से अपने बाल के ऊपर एक्सपेरिमेंट करना होगा, तब आपको पता चलेगा कि मेरे बाल का कौन सा स्टाइल मेरे लुक को और ज्यादा इन्हेंस करता है। ये स्टाइल पता करना बहुत जरूरी है बाल का किसी भी actor के लिए। जब आपका बाल आपके लुक को और ज्यादा इन्हेंस करेगा और आपका बॉडी सिक्स पैक वाला रहेगा और फीमेल है तो अगर आपका हॉट एंड सेक्सी बॉडी है, तब आपका ये पहला अपीयरेंस होता है। यहाँ से आपका हीरो बनने का जर्नी स्टार्ट होता है, आपका चेहरा और आपका बाल से। सीक्रेट सॉस का तीसरा फार्मूला है वो है आपका फेस। हर एक के फेस पे कुछ ना कुछ दाग धब्बा रहता है, किसी के फेस पे कटे फटे का निशान रहता है, किसी के फेस पे किसी चीज का धब्बा रहता है, दाग रहता है। उस चीज को छिपाना बहुत जरूरी है। ऐसा नहीं कि आप दाग धब्बा लेकर कटा फटा लेकर आप कहीं भी audition देने, कहीं भी मीटिंग के लिए चले गए, नहीं, आपको हमेशा थोड़ा सा टचअप करना होगा। अगर आप फीमेल एक्ट्रेस हैं तब तो आपको फुल मेकअप करके हमेशा रहना होगा, सुबह से लेकर शाम तक आपका मेकअप आपके फेस पे रहना चाहिए। आपके पास हमेशा एक छोटा सा मेकअप बैग होना चाहिए जिसको आप हमेशा टचअप करते रहें कहीं भी जाएं तो जाने से पहले। ये बहुत जरूरी है। आपका फेस का जो वीकनेस है, जो फेस का जो कमजोरी है, उसको आप छिपाएं। आपका मेकअप रिमूव तभी होगा जब आप सोने जा रहे हैं बेड पे, तो उसके पहले आपको एक छोटा सा मीटिंग पे भी जाना है ना, नॉर्मल घूमने मार्केट भी जाना है, तभी भी आपका फेस पे मेकअप होना चाहिए। ये क्राइटेरिया है।
आप अच्छे दिखने चाहिए, ये सबसे बड़ी बात होती है एक्टर्स के लिए। आपका लुक बहुत ही अच्छा हो, आप भीड़ से अलग दिखे। भीड़ के लोग तो ऐसे ही चलते हैं पूरे दिन, लेकिन आप actor हैं, आपको अलग दिखना पड़ेगा भीड़ से, तभी आपको लोग पहचानेगा, तभी आपको लोग देखेगा, तभी आपको लोग केयर करेगा, आपके बारे में बात करेगा। और वो तब करेगा जब आपको भीड़ से अलग आपको हो। तो भीड़ से अलग दिखने के लिए आपके चेहरा पे हमेशा मेकअप होना चाहिए, और वो मेकअप आपको ऐसा होना चाहिए जो आपके लुक को और ज्यादा इन्हेंस करे। मतलब हर एक चीज आपको इस तरह से करना होगा जो आपको और ज्यादा सुंदर दिखाए, आपको भीड़ से अलग बनाए, आपको भीड़ का हिस्सा बिल्कुल ना रहने दे। ये चीज पे आपको काम करना था। तो तीसरा फार्मूला था आपके फेस को और ज्यादा अच्छा दिखाने का। सीक्रेट सॉस का चौथा फार्मूला है क्लॉथ। आपका जो पहनावा है ना, आपका जो अटायर है ना, वो आपको और अच्छा बनाए। आपको ऐसा नहीं कि कुछ भी पहन लेना है, नहीं, आपका जिस तरह का लुक है उसी तरह का आपका कपड़ा भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप कुछ भी पहन के और कहीं भी चले गए, आप अपने रिलीजन को फॉलो करते हैं तो आप रिलीजियस कपड़ा पहन के कहीं भी जा रहे हैं, नहीं, आपको यूनिवर्सल कपड़ा पहनना होगा। आपको मूड के हिसाब से कपड़ा पहनना होगा कि आप किस तरीके के पार्टी में जा रहे हैं, किस तरीके के मीटिंग में जा रहे हैं, शॉपिंग करने जा रहे हैं, नॉर्मल दोस्तों के साथ आउटिंग पे जा रहे हैं, कि audition देने जा रहे हैं, कि मीटिंग में जा रहे हैं, यहीं से आपका कपड़ा डिसाइड होता है कि आपको उसके अनुसार से कपड़ा पसंद करना होगा। आपके पास हमेशा अच्छा अच्छा कपड़ा रहना चाहिए। एक actor के पास हमेशा कम से कम भी तो 20 जोड़ी कपड़ा रेडी होना चाहिए, रेडी टू यूज। कहीं भी जाने का जरूरत पड़ जाए तो आपके पास 20 जोड़ी कपड़ा है जिसमें से आप सिलेक्ट करके वो पहन के जा सके। तो आपके पास कपड़ा का भंडार होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके पास कपड़ा नहीं है, नहीं, आपके पास कपड़ा होना ही चाहिए किसी भी हालत में। कपड़ा, शूज, ये आपका बेसिक क्राइटेरिया है, आपका बेसिक मतलब नीड है। जैसे रोटी कपड़ा मकान होता है ना एक आम आदमी के लिए, उसी तरह के actor के लिए सारा एक बेसिक रिक्वायरमेंट है। सीक्रेट सॉस का पांचवा फॉर्मूला है डायलॉग डिलीवरी। आप जब तक अच्छा डायलॉग नहीं बोलिएगा ना, तब तक आपका एक्टिंग अच्छा नहीं होगा, तब तक आपका audition अच्छा नहीं होगा। और डायलॉग डिलीवरी आप कैसे कीजिएगा अच्छा, तो आपको न्यूज़पेपर पढ़ना होगा। आपका जो भी audition होगा वो हिंदी में होगा, क्योंकि आपको हिंदी इंडस्ट्री में ही काम करना है, हिंदी में ही ज्यादा काम है और हिंदी इंडस्ट्री का मार्केट बहुत बड़ा है। तो आपका टीवी सीरियल फिल्म जो भी होगा वो सारा हिंदी में होगा। तो आपको हिंदी पढ़ने आना चाहिए, हिंदी बोलने आना चाहिए, हिंदी लिखने आना चाहिए, हिंदी को अच्छे तरह से एक्सप्रेस करने आना चाहिए। किस शब्द पे जोर देना है, किस शब्द पे जोर नहीं देना है, कहाँ पे रुकना है, कहाँ पे पूरी तरह से रुकना है, किस शब्द को किस तरीके से बोलना है, ये आपको पता होना चाहिए। और तब पता होगा जब आप न्यूज़पेपर पढ़िएगा ना, तो उसमें बहुत सारा कठिन कठिन शब्द होता है और वहां से वो शब्द को आप जब बार बार पढ़िएगा तो आपका वो शब्द बहुत ज्यादा फ्लुएंट हो जाएगा, बहुत आसानी से उसको बोलने लगेगा। और बोल के पढ़िए, न्यूज़पेपर को बोल के पढ़िए, या आप होमवर्क बना लीजिए कि हमको डेली आधा घंटा हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ना ही पढ़ना है, तब आपका हिंदी के ऊपर काफी ज्यादा कमांड आ जाएगा। हिंदी को मतलब घोल के पी जाना है actor को। हिंदी में ये नहीं कि हमको नहीं पढ़ पा रहे हैं, इस शब्द को कैसे उच्चारण करें, क्योंकि जब माइथो सीरियल जब आप कीजिएगा, जब आप हिस्टोरिकल ड्रामा कीजिएगा, तो वहां पे बहुत सारा पुराना पुराना शब्द आता है हिंदी का, और वो बहुत कठिन होता है, उसका मतलब भी आपको नहीं पता चल पाएगा। तो जब तक आप शब्द का मतलब नहीं पता चल पाएगा तब तक आप उसको एक्सप्रेस कैसे कर पाइएगा। आपको शब्द का मतलब तो पता चलना चाहिए, तभी तो आप एक्सप्रेस कर पाइएगा। तो वो तब होगा जब आप उसके ऊपर काम कीजिएगा, और हिंदी न्यूज़पेपर पढ़ने से आपका ये काम बिल्कुल आसान हो जाएगा। तो आप हिंदी न्यूज़पेपर जरूर पढ़िए, वहां से आपका हिंदी के ऊपर कमांड होगा, और हिंदी के ऊपर कमांड होगा तब आपका काफी ज्यादा audition अच्छा होगा। ये था बहुत ही बढ़िया फॉर्मूला। और इसी फार्मूला से रिलेटेड है अगला फार्मूला, वो है आपका एक्सप्रेशन। आपका चेहरा एक्सप्रेसिव होना चाहिए, हर एक भाव को, हर एक पल को एक्सप्रेस करने आना चाहिए, चाहे वो सुख हो, दुख हो, फाइटिंग का सीक्वेंस हो, या फिर रोमांटिक सीन हो, हॉट एंड सेक्सी सीन हो, किसी तरह का भाव हो, वो आपका चेहरा से एक्सप्रेस होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप मन में बस सोच लिए कि हाँ हम खुश हैं, लेकिन चेहरा पे एक्सप्रेशन नहीं आ रहा। नहीं, चेहरा पे खुशी का एक्सप्रेशन आना चाहिए मेरे दोस्त, तब वो दिखता है डायलॉग, तब वो एक्टिंग दिखता है, तब वो पूरा आपका audition दिखता है। तो आपका चेहरा बिल्कुल एक्सप्रेसिव होना चाहिए और वो तब होगा जब आप चेहरा का एक्सरसाइज कीजिएगा। अब चेहरा का एक्सरसाइज का एक बहुत ही वास्ट चैप्टर है, इसको मैं अगला वीडियो में आपको जरूर बताऊंगा। तो चेहरा का एक्सप्रेशन का एक्सरसाइज आपको करना पड़ेगा, चेहरा को एक्सप्रेसिव बनाना पड़ेगा, आपको चेहरा का हर एक मांसपेशियां को तोड़ना पड़ेगा, बिल्कुल एक्सप्रेसिव होना चाहिए, हर एक भाव को आपका चेहरा पे आना चाहिए। नौ रस है ना, वो नौ रस आपका चेहरा पे आना चाहिए। आपका चेहरा एक्सप्रेसिव रहेगा तब आपका audition, तब आपका एक्टिंग और ज्यादा अच्छा होगा। तो आपको एक्सप्रेसिव होना पड़ेगा, आपका एक्सप्रेशन बहुत ही निखार के लाना होगा आपके सामने अपने चेहरा पे। सीक्रेट सॉस का जो सातवां फॉर्मूला है वह है योगा। योगा करने से आपका स्मरण शक्ति, आपका शरीर, आपका लुक, वो सारा कुछ इनहेंस होता है। और एक बार आपका स्मरण शक्ति जब अच्छा हो जाएगा ना, तब आप एक एक पेज का डायलॉग मिनट भर में ऐसे याद कर लीजिएगा। जब आपका डायलॉग याद होता है ना, तब आपका audition, तब आपका एक्टिंग और ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि डायलॉग भूलने से ना आपके माइंड में चलते रहता है डायलॉग क्या था, डायलॉग क्या था, डायलॉग क्या था, यही चल रहा है, अगला डायलॉग क्या था, अगला डायलॉग क्या था, और चेहरा का एक्सप्रेशन उसकी वजह से बिल्कुल फ्लैट हो जाता है और आपका audition खराब हो जाता है, आपका एक्टिंग खराब हो जाता है, क्योंकि आप मन में डायलॉग सोच रहे हैं, एक लाइन बोले अगला डायलॉग क्या था, माइंड में ये चल रहा है, अगला डायलॉग क्या था, अगला डायलॉग, अरे यार अगला डायलॉग की वजह से आपका एक्टिंग खराब हो रहा है, इस चीज को क्यों नहीं सोच रहे हैं आप। आपका डायलॉग डिलीवरी होना चाहिए, आपको डायलॉग याद होना चाहिए, और याद तब होगा जब आपका स्मरण शक्ति अच्छा होगा, और स्मरण शक्ति तब अच्छा होगा जब आप योगा कीजिएगा। आपके अंदर का सारा इंद्रियां तब काम करेगा जब आप योगा कीजिएगा। योगा बहुत जरूरी है actor के लिए। योगा करने से आपको बहुत बेनिफिट होता है, बहुत ज्यादा। आपका माइंड शार्प होगा, आपका चेहरा पर का एक्सप्रेशन एक निखर के सामने आएगा, आप खुश रहिएगा, आपका माइंड बिल्कुल फ्लैट रहेगा, बिल्कुल एकदम खाली रहेगा, जिसकी वजह से किसी भी तरह का कोई भी तनाव नहीं रहेगा। और एक actor के लिए ये बहुत जरूरी होता है। सुबह सुबह डेली आधा घंटा से एक घंटा के बीच में आपको योगा करना ही चाहिए। आप सुबह उठिए, उसके बाद योगा कीजिए, पानी पीजिए और अपने ऊपर काम कीजिए, अपने आवाज के ऊपर काम कीजिए, न्यूज़पेपर बोल के पढ़िए। ये सारा आपका सुबह का एक्सरसाइज है audition देने जाने से पहले का। तो ये करने से आपका audition तो अच्छा जाएगा ही, आपका एक्टिंग भी अच्छा होगा और आप एक अच्छा आदमी भी बनिएगा। तो ये फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी actor के लिए। सीक्रेट सॉस का आठवां फॉर्मूला है फ्रेंडली नेचर। आपका नेचर बिल्कुल फ्रेंडली होना चाहिए, आप कहीं भी घुल मिल जाएं, किसी भी ग्रुप का, किसी भी टीम का आप हिस्सा तुरंत बन जाए। ऐसा नहीं कि आप अपना अहम में हैं, आप अपने ईगो में हैं कि नहीं वो मुझसे आगा बात करने तभी हम बात करेंगे क्योंकि मैं actor हूँ। भाई ऐसे बहुत सारे actor हैं दिल्ली में और बॉम्बे में, बहुत सारे actor हैं यार। बॉम्बे में तो कहावत भी है कि जो ट्रेन बॉम्बे आती है ना, उसमें से 90% लोग actor बनने आते हैं, और जो ट्रेन बॉम्बे से जाती है उसमें से 100% लोग जाने वाले वैसे होते हैं जिनका एक्टिंग में कुछ नहीं हुआ, वह वापस घर जा रहे हैं। मतलब समझ लीजिए दिन भर में कितना ट्रेन बॉम्बे आता है, उसमें से 90% लोग actor बनने आते हैं। किसी भी एज के हो, उनका यही सपना होता है बॉम्बे जा रहे हैं एक्टिंग करने, actor बनने। तो समझ लीजिए कितना भीड़ है और उस भीड़ से आपको अलग दिखना है। मेरा यही कोशिश रहता है वीडियो बनाने के पीछे कि मैं अपने सब्सक्राइबर को, मैं अपने लोगों को, मैं अपने व्यूअर को भीड़ से अलग दिखाऊं।
और भीड़ से अलग दिखने के लिए ये सारा ट्रेड्स मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारा वो पॉइंट्स बता रहा हूँ जिसके ऊपर अगर आप काम कीजिएगा तो आप भीड़ से अलग बनिएगा। तो आपको फ्रेंडली नेचर होना पड़ेगा, आपको इस ईगो में नहीं रहना है कि मेरे पास लोग आए, नहीं, आप ही अगर किसी के पास चले जाइएगा तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। उससे आपको ये फायदा होगा कि आपको काफी कुछ जानकारी मिलेगा, आपको अलग अलग लोगों के बिहेवियर के बारे में पता चलेगा, आप ऑब्जर्व कीजिएगा। एक actor के लिए ऑब्जर्वेशन बहुत जरूरी है, अलग अलग कैरेक्टर को समझना बहुत जरूरी है। तो आप ईगो में मत रहिए, आपका नेचर बिल्कुल फ्रेंडली बनाइए। आप अगर शाई नेचर के हैं तो ये आपका सबसे बड़ा वीकनेस है, आपका अंदर से शाइनेस हटना चाहिए किसी भी हालत में। आपको फ्रेंडली नेचर होना पड़ेगा, आपको अलग अलग लोगों से मिलना पड़ेगा और तुरंत घुल मिल जाना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि बस गए बात किए ऊपर से हाय लो, नहीं, बिल्कुल उनके साथ घुल मिल जाइए, उनके जीवन का हिस्सा बन जाइए। और ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ से आपको बहुत कुछ जानकारी मिलेगा इस फ्रेंडली नेचर की वजह से। कैसे audition होता है, कहाँ audition हो रहा है, कि कौन सा audition फेक हो रहा है, कौन सा audition सही हो रहा है, किससे मिले तो काम होगा, ये सारा कुछ आपको पता चलेगा अंदर के बाद। आपका फ्रेंडली नेचर आपका करवाएगा ये काम। तो बहुत जरूरी है फ्रेंडली नेचर एक actor को होना। सीक्रेट सॉस का नौवां फॉर्मूला है वो है आपका मैनरफुल होना। आपको अनुशासन के साथ रहना पड़ेगा, आपको टाइमली करना पड़ेगा, जो बोला जाए जैसे बोला जाए वैसे आपको वो काम डिलीवर कर देना है। जितना देर होल्ड करने के लिए एक्सप्रेशन बोला जाए, जिस तरह से डायलॉग का डिलीवरी करने के लिए बोला जाए, जिस तरह का कैरेक्टर ब्रीफ आपको दिया गया है, जिस टाइम पे आपको audition के लिए बुलाया गया है, जिस टाइम पे आपको एक्टिंग के लिए बुलाया गया है, जितना आपको बोलने के लिए कहा गया है, वो काम आप उतना ही तरीके से कर दीजिएगा ना, तब आप डायरेक्टर के सबसे चहेते actor हो जाइएगा। ये मैं दावे के साथ कह रहा हूँ। और हम लोग डायरेक्टर ऐसा ही actor चाहते हैं। डायरेक्टर actor जो होता है ना, उसको बहुत ज्यादा फुटेज मिलता है। ये डायरेक्टर का हमेशा रहता है कि जो actor उसके अनुसार से काम कर रहा है उसको वो ज्यादा होल्ड करवाता है एक्सप्रेशन को, उसको ज्यादा टाइम देता है। तो आपका ये मैनरफुल नेचर आपको बहुत ज्यादा हेल्प करता है, बहुत ज्यादा भीड़ से बिल्कुल अलग बना देता है। आपको अनुशासन में रहना ही आपका सबसे बड़ा जमा पूंजी है। ये नहीं कि आप actor हो गए हैं, आपके पीछे बहुत सारे लोग हैं, आपके पीछे स्पॉट बॉय है, हेयर वाला है, मेकअप वाला है, वैनिटी वैन है, आपके पास जिम बॉय है, पर्सनल बॉय है, ड्राइवर है। नहीं भाई, ये है तभी है जब आप अच्छे काम कर रहे हैं। जिस दिन आपका काम खराब हो जाएगा ना, ये सारा कुछ मतलब सेकंड भर में हटा दिया जाएगा आपके पास से, कुछ नहीं आपको मिलेगा, आप बिल्कुल मतलब अकेला हो जाइएगा। ये तभी काम करेगा जब आप एक अच्छे actor हैं, और अच्छा actor बनने के लिए बहुत सारा कुछ करना पड़ता है, बहुत सारा कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ता है। ये मैं देखा हूं बहुत नजदीक से, तभी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। मैनरफुल होना आपको बहुत ज्यादा जरूरी है, बी ऑन टाइम, तभी आप अच्छे actor बन पाइएगा। और last but not the least, वो है आपका एक्टिंग स्किल। आपके पास सारा ट्रेड्स है, लेकिन अगर आप अच्छे एक्टिंग नहीं कर पा रहे हैं तो आप एक अच्छे actor नहीं है। आपको अपने एक्टिंग के ऊपर काम करना होगा, और एक्टिंग तब आपका अच्छा होगा जब आप डेली एक फिल्म देखिएगा। आप फिल्म देखिए अलग अलग जोनर का, अलग अलग कंट्री का, वर्ल्ड सिनेमा देखिए, वहां से आपको पता चलता है कि अलग अलग कंट्री में लोग कैसे एक्टिंग करते हैं, और वहां से आपको बहुत कुछ पता चलेगा। एक actor को डेली एक फिल्म देखना चाहिए, actor को ही नहीं सारे फिल्म मेकर को डेली एक फिल्म देखना चाहिए। फिल्म ही उसका सबसे बड़ा कोर्स है, फिल्म ही उसका सबसे बड़ा स्कूल है, वहां से बहुत कुछ सीखता है फिल्म से। तो फिल्म आपको डेली एक देखना होगा, वहां से आपको पता चलेगा कि कैसे एक्टिंग होता है। और अपने एक्टिंग स्किल को जब तक आप निखारिएगा नहीं, जब तक आप उसको पॉलिश नहीं कीजिएगा, आपको एक कुछ नहीं काम करेगा। आपको अपने एक्टिंग के ऊपर काम करना ही होगा किसी भी हालत में। आपको अच्छा actor बनना है तो आप अपने एक्टिंग के ऊपर पॉलिश करते रहिए, आप नए नए कैरेक्टर को ऑब्जर्व करते रहिए, उसके ऊपर घर में प्रैक्टिस कीजिए, डायलॉग डिलीवर कीजिए, फिल्म का सीन देखिए, उस सीन को अपने तरीके से क्रिएट कीजिए, उस सीन को अपने दोस्तों के साथ शूट कीजिए। इससे आपको पता चलेगा कि ओरिजिनल सीन कैसा था और आप जो सीन शूट किए हैं, आप जो सीन में डायलॉग डिलीवरी दिए हैं वो कैसा है। ये बहुत कुछ आपको हेल्प करेगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच में शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए कीप वॉचिंग एंड जय हिंद दोस्तों।